आज परिए हम आपका जोग्रफी एंस्यार्टी चैप्टर थी मिनरल्स एंड पावर रिसोर्सेज किरी वाज विजिटिंग सुकंद इन नेटिव प्लेस नियर धनबाद किरी जो है अपने दोस्त जो है सुकंद को विजिट कर रहा था मतलब जा रहा था उसके पास जो कि उसके गाउं में रहता है नियर धनबाद में किरी वाज अमेज तो सी दैट लार्ज एरिया जो रखा है यहां पर तो उससे सुकंद से पूछता है किरी कि जो प्लेस है यह काला क्यू पढ़ा है इतना ठीक है वो पूछती है पर कोउले की खान है में मिनरल को न काल ला के तो सुकंद का बोलता है किया तुम्हें वो ट्रक दिख तिक रहे हैं इनमें कि आ रहा है मिनरल क कओ jsem है वाट? What are minerals? आस किरी तो किरी पूश्टी है कि ये minerals क्या होता है सुकंद रिप्लाइड Have you ever seen a baker baking biscuit? तो सुकंद रिप्लाइड करता है क्या तुमने कभी एक बेकर को देखा है biscuit बनाते है दफ्लोर, मिल्क, शूगर and sometimes eggs are mixed together कि उसमें क्या होता है आटा, दूद, चीनी और कभी-कभी तो अंडे भी मिक्स के जाते हैं एक साथ वाइल एटिंग दा बेग बिस्केट, can you see these ingredients separately? कि जब तुम्हें ये बिस्केट खाते हो, क्या तुम्हें जो उसमें ये ingredients हैं, इतने सारे क्या तुम्हें वो अलग-अलग दिखते हैं? Just as in the biscuits there are a number of things that you cannot see, rocks on this earth have several materials called mineral mix in them ठीके तो वो सुकत बोलता है कि जैसे की biscuit होते हैं, biscuit में होते हैं, वैसे ही ऐसे ही बहुत सारे number of things हैं, मतलब अलग-अलग चीज़े हैं, जो हमें दिखाईनी देती हैं, rocks में, rocks on this earth, इस earth पर दिखाईनी देती हैं, और उसमें बहुत सारे अलग-अलग materials होते हैं, जिसे की minerals का जाता है, जो की minerals उसमें mixed होते हैं, these minerals are scattered throughout the earth rocky crust, ठीके दो minerals होते हैं, minerals को हिंदी में खनीज बोलते हैं, धातु धातु परदार से related, तो these minerals are scattered throughout the earth rocky crust, ठीके तो earth rocky crust means, earth का उपर वाला जो आपका layer है, उसे बोलते हैं, earth crust, ठीके है, तो ये कहाँ पर scatter है, अर्थ के उपर वाली layer पे, ये minerals किसमें rocks की form में या फिर अलग किसी material की form में available है, a naturally occurring substance that has a definite chemical composition is a mineral, ठीक है, a naturally occurring substance means, जो naturally हमें, मतलब खुदी naturally nature से मिलते हैं, substance, और जिसके क्या होते है, chemical composition, chemical composition means, किसी की density high होगी, कोई जादा भारी होगा, ठीक है, कोई क्या है, hardness किसी की कम हो होगी, किसी की जादा होगी, तो इन्हें chemical composition, जो होती है, natural occurring substance में, इन्हें हम minerals कहते हैं, minerals are not evenly distributed over space, ठीक है, तो minerals जो है, हर जगह नहीं पाए जाते हैं, उनका कुछ अपना area होता है, जहां पर वो पाए जाते हैं, they are concentrated in a particular area of rock formation, ठीक है, तो वो particular area में form होते हैं, some minerals are found in areas which are not easily accessible, ठीक है, तो कुछ minerals कैसे area पर होते हैं, जहां पर हम आसानी से नहीं पहुच सकते, such as the Arctic Ocean bed and Antarctica, जैसे कि आपका Arctic Ocean bed, ठीक है, ocean और Antarctica यहां पर भी बहुत थंड़ वरती है, minerals are formed in different types of geological environment, जो आपके minerals हैं, वो अलग-अलग जो है, environment में, geological environment में आपको मिलते हैं, अलग-अलग environment में, और under varying condition, और अलग-अलग conditions में, they are created by natural process without any human interference, they can be identified on the basis of their physical properties, such as color, density, hardness and chemical properties, such as solubility, ठीक है, तो यह क्या होता है, naturally process से होता है, इसमें human को interfere नहीं करता है, और हम इनको, इनकी physical properties से हम इनको पहचान सकता है, जैसे कि color हो गया, density हो गई, hardness, color हो गया, किस color का है, उससे हमें पता चलता है, density means भार कितना है, तो अलग-अलग vary करता है, यह भी भार, hardness, कितना हो, मजबूत है, कितना hard है, and chemical properties, such as solubility, solubility means घुल जाना, तो इनसे हमें minerals का पता चलता है, types of minerals, तो minerals कितने types के होते हैं, there are over 3000 different minerals, तो हमारे पास 3000 से भी जादा अलग-अलग प्रकार के mineral हमें मिलते हैं, on the basis of composition minerals are classified mainly as metallic and non-metallic minerals, minerals generally कितने types के होते हैं, दो type के होते हैं, आपके metallic और non-metallic, तो metallic में आपके ferrous होता है और non-ferrous, तो metallic minerals का होते हैं, metallic minerals contain metal in raw form, metals are hard substance that conduct heat and electricity, ठीके तो metallic minerals का होते हैं, इन में metal contain होता है, पर raw form में, यह पूरी तरह से अभी metal में convert नहीं हुए होते हैं, metals are hard substance, ठीके कैसे substance है, hard है, और यह heat और electricity, मतलब heat और electricity के यह अच्छे conductor होते हैं, और luster और shine, ठीके तो और यह shine भी करते हैं, iron ore, bauxite, manganese, ore are some example, जैसे कि आपके metallic minerals के example हो गए, iron ore, bauxite, manganese, यह कुछ इसके example है, metallic minerals may be ferrous और non-ferrous, metallic minerals के भी आपके दो टाइप होते हैं, ferrous और non-ferrous, ferrous minerals like iron ore, manganese and chromates contain iron, तो ferrous minerals कौन से होते हैं, जिसमें कि आपका iron contain होता है, और non-ferrous कौन से होते हैं, जिसमें iron नहीं होता है, जैसे कि metal जैसे gold हो गया, silver, copper, तो इसमें iron नहीं होता है, non-metallic minerals do not contain metals, और जो non-metallic minerals होता है, इसमें कहानी होता है, आपका metal नहीं होता है, जैसे कि limestone, mica and gypsum, means इसमें लोहे की कोई चीज नहीं होता है, limestone, tuna, mica and gypsum, जो आपका P.O.P. को सुखा कर बनता है, P.O.P. को, जो आप melt हो कर देते हैं, पानी मिला देता हैं, जिपसम बन जाता है, आर example of minerals, ठीके तो ये minerals के example है, the mineral fuels like coal and petroleum are also non-metallic minerals, ठीके तो mineral fuel, जैसे कि coal, petroleum हो गए, ये भी क्या आपके non-metallic minerals, इनमें कोई लोहा नहीं है, ठीके तो हमें पता है, coal and petroleum क्या है, ये भी हमारे non-metallic minerals है, minerals can be extracted by mining, drilling, or quaring, ठीके तो minerals को हम कैसे निगालते हैं, जमीन से या फिर जहां पर हो पाए जाते हैं, तो उसके यहां पर example आपके, जैसे mining से, drilling से, quaring से, तो यहां पर extraction of minerals में, first देखेंगे हम mining, कैसी होते हैं, open cast mining, shaft mining, उसके बार drilling, फिर quaring, पहले हम mining पढ़ेंगे, the process of taking out minerals from rock buried under the earth surface is called mining, ठीके, जो हमारे minerals है, जो की rock की form में होता जालना, उसे क्या बोलते हैं, mining, बोलते हैं, minerals that lies at shallow depths are taken out by removing the surface layer, this is known as open cast mining, minerals, जो की shallow depth means, ज्यादा अंदर नहीं होते हैं, मतलब उसमें खोदना पड़ता है, पर ज्यादा अंदर नहीं जाना पड़ता, और अर्थ की surface को यह remove करके, निकालते हैं, तो इसके बोलते हैं, open cast mining, deep bores called shafts have to be made to reach mineral deposit that lie at great depth, this is called shaft mining, ठीक है, जब बड़े-बड़े कुवे कुवे बोलते हैं, bores और बहुत अंदर तक खुदाई की जाती है, जमीन के अंदर तक, जो mineral deposit तक पहुचने के लिए, ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं, shaft mining, petroleum and natural gas occur far below the earth surface, जैसे के आपका petroleum हो गया natural gas, य ये भी earth से बहुत नीचे पाई जाते हैं, deep fell our board to take them out, this is called drilling, और इसे क्या कहते हैं, drilling process को, ठीक है, जब petroleum बहुत great depth पे होता है, नीचे तो इसे हम किसके process से निकालते हैं, drilling, minerals that lie near the surface are simply dug out by the process knowing as squaring, ठीक है, जब हमें बहुत ही कम surface पे, मतलब बिलकुल ही कम खोदना पड़ता ह है और हमें जब minerals मिल जाता है, तो उसे हम क्या कहता है, quaring, quaring और आप कहां पर देखेंगे, open cast mining सेम है, इसमें open cast mining में पर थोड़ा जादक होदना पड़ता है, quaring में उससे थोड़ा कम, और जो shaft mining उसमें बहुत जादक होदना पड़ता है, comments या फिर body boards वहां पर डाली जात हैं, जैसे कि some are found in ignisius rock, जैसे कि कुछ किसमें found होते हैं, ignisius rock में, कुछ metamorphic rock में, while other occurring sedimentary rock, कुछ जो है, sedimentary rocks में पाय जाते हैं, जनरली जो आपके metallic minerals are found in ignis and metamorphic rocks formation that form large plateau, ठीक है, जनरली जो आपके metallic minerals होते हैं, जिसमें metal होता है, तो वो कहां पर आपके ignis और metamorphic form में पाय जाते हैं, आपके rocks में, और लार्ज plateau form करते हैं, iron ore in northern Sweden, ठीक है, तो iron ore कहां पर जैसे कि northern Sweden में पाय जाता है, copper and nickel deposit in Ontario, ठीक है, copper and nickel Ontario में पाय जाते हैं, कैनाडा में, iron nickel chromides and platinum in South Africa, ठीक है, तो iron nickel chromides कहां पाय जाते हैं, platinum, South Africa में ये कुछ example है, minerals के जोगी हमें ignis और metamorphic rock से मिल दे हैं, तो sedimentary rock formation of plains, ठीक है, तो sedimentary rock होती है, plains में, young fold mountains में, ये पाय जाते हैं, और इसमें non metallic minerals होते हैं, जैसे कि limestone हो गया, ठीक है, limestone deposit of cocasus, ठीक है, तो non metallic कहा होते हैं, जिसमें आपका metal नहीं होता है, तो इसमें limestone आ गया आपका है न, तो ये deposit of cocasus, region of France में पाय जाते हैं, manganese deposit of Georgia में पाय जाते हैं, manganese और yukarine, yukarine and phosphate, कहाँ पर पाय जाते हैं, bats of Algeria, are some example, ये कुछ उसके example है, mineral fuels such as coal and petroleum are also found in sedimentary strata, ठीक है, minerals जो fuel होते हैं, आपके हों कहाँ पर पाय जाते हैं, जैसे कि coal and petroleum, sedimentary strata में पाय जाते हैं, ये ठीक है, ये एशिया, एशिया में अब देखेंगे हैं, चाइना and इंडिया have large iron ore deposit, ठीक है, जो चाइना और इंडिया है, इसके पास सबसे ज़्यादे क्या है, large iron ore deposit है, this content produces more than half of world tins, ठीक है, तो the continent produces, ठीक है, जो continent क्या produce करते हैं, more than half of the world tins, पूरे world का, जो एशिया है, पूरे world का half से ज़्यादा iron ore deposit करता है, मतलब पाय जाते हैं यहाँ पर, अब चाइना, मलेशिया और इंडोनेशिया और इंडोनेशिया और इंडोनेशिया है, ये leading tin producer हैं, वर्ल्ड में, चाइना also leads in production of lead antimony and tungsten, ठीक है, चाइना और किस production में lead कर जाता है, जैसे कि आपके lead हो गया antimony और tungsten में, ये भी आपके metals के form है, एशिया also has deposit of manganese, bauxite, nickel, zinc and copper, ठीक है, एशिया में भी कौन से deposit है, manganese, bauxite, nickel, zinc and copper, ये metals के नाम है, यूरोप, यूरोप is leading producer of iron ore in the world, यूरोप iron ore में leading producer है, वल्ड में, the countries with large deposit of iron ore and Russia, ठीक है, the countries with large deposit of iron ore are, ठीक है, जिसमें, countries इसके पास large deposit iron ore की, क्या है वो, Russia, Ukraine, Sweden and France, ठीक है, ये country है, minerals deposit of copper, lead, zinc, manganese and nickel are found in eastern Europe and eastern Russia, ठीक है, तो minerals deposit जो copper, lead, zinc, manganese, nickel, ये कहाँ पर पाये जाते हैं आपके, इस्टन यूरोप और European Russia में, अब North America, the mineral deposit in North America are located in three zones, ठीक है, तो mineral deposit है North America में, वो three zones में locate हैं, जैसे के आपका Canadian region हो गया, North of Great Lakes, और the apple icon region and the mountain ranges of the west, ठीक है, एक कुछ रीजन है आपके, three region में divide है, North America में, iron, ore, nickel, gold, uranium and copper are mined in the Canadian shield region, ठीक है, तो ये सब metals Canadian shield region में mined होते हैं, coal in the appellican region, coal appellican region में, western cordillaries have vast deposit of, जो western cordillaries है, इसमें vast deposit है आपका, बहुत सारे deposit है, copper, lead, zinc, gold and silver, ठीक है, तो यहाँ पर आपको सिर्फ ये बताया गया है, कौन सी चीज कहाँ पर पाहे जाती है, ये आपको पढ़ना है और ये समझना है आपको, अब South Africa में देखिए, South America में, Brazil is the largest producer of high grade iron ore, ठीक है, Brazil large iron ore produce करता है, larger producer of world में, Child and Peru are leading producer of copper, ठीक है, ये जो आपके leading producer copper के Brazil and Bolivia are among the world's largest producer of tin, ठीक है, तो Brazil and Bolivia भी किसमें हैं आपके ये वर्ल्स के last producer है, tin के, ये भी उसमें आते हैं, South America also have large deposit of gold silver, South America में भी बहुत सारे deposit आपकी gold, silver, zinc, chromium, manganese, bauxite, mica, platinum, asbestos and diamond, Minerals oil is found in, जो Minerals oil हो, कहाँ पर found होता है, in Venezuela, Argentina, Child, Peru and Colombia में, एसी एफिरिका is rich in minerals, एफिरिका भी रिच है, mineral sources में, It is the world's largest producer of diamond, gold and platinum, ठीके जहाँ पर diamond, gold, platinum ये पाई जाते हैं, ये भी इसका वर्ल्स के largest producer है, में आता है, South Africa, Zimbabwe and Zaire produce a large portion of world gold, ये भी world के जो gold का part है, ये इसमें, उसमें play role करते हैं, The other minerals found in Africa are, the other minerals है, जो एफिरिका में found होते हो, copper हो गए, iron ore, chromium, uranium, cobalt and bauxite, oil is found in Nigeria, Libya and Angolia, ठीक है, oil कहाँ पर found होता है, Nigeria, Libya और Angola में, Australia के पढ़ेंगे, Australia is the largest producer of bauxite in the world, Australia bauxite के largest producer है, और it is leading producer of gold diamond iron ore, ये भी gold, diamond and iron ore, तो इसमें iron ore में confuse नहीं होना है, क्योंकि iron ore इनकी भी क्या होती है, अलग-अलग grade होते हैं, A grade, B grade, ठीक है, अलग-अलग grade के पाए जाते हैं, तसलिए, confuse नहीं होना है, तो, it is rich in copper lead, zinc और manganese में औस्टेलर इच है, कलगूरिली एंड कूल-गार्डी, area of western Australia has a large deposit of gold, ये दो रीजन हैं, वहाँ पर areas हैं, इन पर largest deposit हैं, gold का, Antarctica, the geology of Antarctica is sufficiently well known to predict the existence of a variety of mineral deposit, Antarctica भी किसके लिए जाने जाता है, उसके जो वहाँ पर mineral deposit है, उसके लिए बहुत जाना जाता है, यहाँ पर भी हमारे बहुत सारे minerals पाए जाते हैं, significant size of deposit of gold in the trans-antarctic mountain, ठीक है, तो, यहाँ पर gold पाए जाता है, बहुत trans-antarctic mountains में, and iron near the Prince Charles mountains, Prince Charles mountains में iron पाए जाता है, जो की East Antarctica में है, iron, ore, silver, iron, ore, silver, gold and oil are also present in commercial quantity, यह भी बहुत यहाँ पर commercial content है, अब देखेंगा, distribution of India में कैसे distribute हमारे minerals, iron, iron, iron का पाए जाता है, India has deposit of high grade iron ore, इंडिया के पास भी बहुत सारी high grade है iron ore की, जैसे कि the minerals कहाँ पर found होता है आपका, इंडिया में, जारखंड, ओडिशा, शात्यजगर, मध्यप्रदेश, गोव, महरास्ता और करनाटगा, ठीके हाँ पर ज्यादा iron पाए जाता है, और एक्सपोर्टर है माइका का वल्ड में, कौपर, कौपर कहाँ पर पाए जाता है आपका, राजिस्थान, मध्यप्रदेश, जारकन, करनाटगा, अंद्रप्रदेश में, मैंगनीज कहाँ पर आपके डिपोजिट है, इसकी बहुत, महरास्त्र, मध्यप्रदेश, हत्यजगर, ओडिशा, करनाटगा, अंद्रप्रदेश, लाइमस्टोन का पर पाए जाता है, जो स्टेट है इंडिया में, जैसे कि बिहार हो गया, जारकन, ओडिशा, मध्यप्रद अंद्रप्रदेश, हत्यजगर, राजिस्थान, गुजराद, और तमिलनाडू, और गोल्ड पाए जाता है, आपका कोलर in करनाटका, अधिपोजिट ओव गोल्ड इंडिया में, थिके करनाटका में इसमें बहुत सारे पैसे लगते हैं, इसलिए, सॉल्ट, इसलिए प्रॉ होता है salt और लेक से इंडिया is one of the world's leading producer of exporter of salt इंडिया one of the world में best है exporter किसका salt का producer है uses of minerals minerals के uses minerals are used in many industries minerals बहुत से industries में use होता है minerals which are used for gems are usually hard minerals jams होते हैं जैसे diamond के gems होते हैं तो उसमें बहुत use वाली hard minerals होँआ पर use होता है these are then set in various style for jewelry जो jewelry ठीक है तो यह jewelry की form में हमें मिलता है अलग-अलग form में होता है हमारा ठीक है minerals अलग-अलग फिर color के लिए भी use होता है copper is another metal used in everything from coins to pipes copper भी एक ऐसा metal है जो कि हर चीज में use होता है coins से लेके pipe silicon जैसे computer industries में भी होता है ठीक है quarter aluminum obtained from its ore bauxite is used in automobiles ठीक है aluminum जो होता है हमें mineral जो मिलता है metallic mineral है और bauxite यह इसकी iron ore है ठीक है और यह हमें automobiles aeroplanes bottling industries इनसे यह सब बनता है aluminum से आपका एना buildings and even kitchen cookware में भी aluminum के use होता है अब conservation of minerals ठीक है minerals are a non-renewable resource minerals जो है non-renewable resource है दुबार से renew नहीं हो सकता है ठीक है it takes thousands of iron formation and concentration of minerals ठीक है इसमें हजारों साल लग जाता है minerals को form होने में और उसको बनने में the the rate of formation is much smaller than the rate at which human consume these minerals जिस rate से हम consume use करता है minerals उससे कहीं जाधा time लगता है इसको बनने में it is necessary to reduce wastage in process of mining ठीक है तो हमें क्या करना है reduce wastage करना है in the process of mining ठीक है तो कम से कम हमें इनका use करना चाहिए recycle of metals is another way in which the mineral resource can be conserve और recycle करना चाहिए जिससे के metals conserve हो सके तो यहां पर यह दिखाए गया हमें reuse reduce recycle means दुबारा से use करे reduce means कम use करे और recycle means दुबार से उनको convert करें हम builders में के students यह पड़ेंगे हम आपका next part में power resources ठैंक यू